हेलो एवरीवन, जैसे कि आपको अपने स्क्रीन पे ये क्वेश्चन दिख रहा है, हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए उससे पहले हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, फाइव प्लस फाइव जो कि हमारे पास इक्वल दिया गया है 95 के। नेक्स्ट सिक्स प्लस थ्री जो कि हमें इक्वल दिया गया है 73 के। नेक्स्ट सिक्स प्लस वन जो कि हमें इक्वल दिया गया है 48 के। और हमें इस क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है, फाइव प्लस टू किस चीज़ के इक्वल होगा, ये हमें इस क्वेश्चन में फाइंड करना है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड्स दे देता हूं। अगर आप इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल देते तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर आपने इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल दिया तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, फाइव प्लस फाइव जो कि इक्वल होगा टेन के, और हमें यहाँ पे इक्वल दिया गया है 95 के इक्वल दिया गया है। नेक्स्ट सिक्स प्लस थ्री जो कि हमारे पास इक्वल होगा नाइन के, और हमें यहाँ पे इक्वल दिया गया है 78 के इक्वल दिया गया है। उसी तरह नेक्स्ट में हमारे पास सिक्स प्लस वन जो कि हमारे पास इक्वल होगा सेवन के, और हमें यहाँ पे इक्वल दिया गया है 48 के इक्वल दिया गया है। और लास्ट में हमें इस क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है, फाइव प्लस टू जो कि हमारे पास इक्वल होगा सेवन के, और हमें यहीं पे बताना है कि क्वेश्चन मार्क्स की जगह कौन सा नंबर आएगा। अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे तो इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या पैटर्न बनता है। सबसे पहले आपको इन दोनों नंबर का लेना है सम, फाइव प्लस फाइव जिसका सम हमारे पास इक्वल होगा टेन के, और उसी टेन का लेना आपको स्क्वायर, टेन का स्क्वायर यानी कि हंड्रेड, और हंड्रेड में आपको माइनस करना है सेकेंड नंबर जो कि है फाइव, हंड्रेड माइनस फाइव जो कि हमारे पास इक्वल होगा नाइन्टी फाइव के इक्वल होगा, जो कि आपको अपनी स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा है। यही सेम फॉर्मूला हमारे पास नेक्स्ट में भी यूज होगा, यानी कि हमें नेक्स्ट में क्या करना है, सिक्स प्लस थ्री जिसका सम हमारे पास इक्वल होगा नाइन के, उसी नाइन का लेना है स्क्वायर जो कि हमारे पास इक्वल होगा एटी वन के, और एटी वन माइनस थ्री करना है आपको सेकेंड नंबर जो कि है थ्री, एटी वन माइनस थ्री जो कि इक्वल होगा सेवेंटी एट के इक्वल होगा, जो कि आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा है। यही सेम फॉर्मूला हमारे पास नेक्स्ट में भी यूज होगा, यानी कि हमें नेक्स्ट में पहले इन दोनों नंबर का लेना है सम, सिक्स प्लस वन जिसका सम हमारे पास इक्वल होगा सेवन के, और सेवन का लेना है आपको स्क्वायर जो कि इक्वल होगा फोर्टी नाइन के, और फोर्टी नाइन माइनस करना है आपको सेकंड नंबर जो कि हमारे पास है वन, फोर्टी नाइन माइनस वन जो कि हमारे पास इक्वल होगा फोर्टी एट के इक्वल होगा, जो कि आपको अपने स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा है। यही सेम फॉर्मूला हमारे पास लास्ट में भी यूज होगा, यानी कि हमें लास्ट में क्या करना है, पहले इन दोनों नंबर का लेना है सम, फाइव प्लस टू जिसका सम हमारे पास इक्वल होगा सेवन के, उसी सेवन का लेना आपको स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर यानी कि फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन में आपको माइनस करना है सेकंड नंबर जो कि हमारे पास है टू, फोर्टी नाइन माइनस टू जो कि हमारे पास इक्वल होगा फोर्टी सेवन के इक्वल होगा, यानी कि जहां पे आपको क्वेश्चन मार्क्स दिखना है वहां पे हमारे पास क्या आएगा फोर्टी सेवन आएगा। अगर आपने पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं।